साहित्य समाज का एक तरह से दर्पण है और वही साहित्य समाज को दिशा निर्देश देता है, अच्छे मार्ग पर चलने का प्रेरणा देता है। वही साहित्य कभी हास्य का रूप बन जाता है तो कभी शांति का आरंभ कर देता है, कभी विध्वंस को शुरू कर देता है। नमस्कार, Purvanchal Parivesh में आपका स्वागत है। मैं Rishi Kapoor Bharati. मैं इस समय ग्राम सभा बलुअन में मौजूद हूँ और मेरे साथ एक राजनीतिक, साहित्यिक और या कहा जाए तो हर तरीके से परिपूर्ण व्यक्ति मेरे साथ जुड़े हैं, जिनका नाम है छोटेलाल कुशवाहा जी। इनकी जो रचनाएं हैं एक तरह से सत्ता से कहीं ना कहीं सवाल पूछ रही हैं। चलिए आपको मिलाते हैं छोटेलाल कुशवाहा जी से। Purvanchal Parivesh में आपका स्वागत है।
जी, आपके दर्शकों और श्रोताओं को, Purvanchal Parivesh के दर्शकों और श्रोताओं को मेरे तरफ से प्रणाम, नमस्कार।
साहित्य जब आपने शुरू किया था,
जी,
आपको ठीक ठीक क्या याद है कि जब आपने साहित्य लिखना शुरू किया था तो कौन कौन सी लगभग लगभग परेशानी आपके सामने?
जी जी। देखिए, साहित्य को तो जब हम जूनियर हाई स्कूल में पढ़ रहे थे,
कितना वर्ष एज होगा उस समय?
आ, मेरा उस उस समय जूनियर हाई स्कूल में जिस समय थे, मेरा एज लगभग बारह तेरह साल का रहा होगा।
उस समय कितना वर्ष का, कितने वर्ष के रहे होंगे?
तो उस समय सबसे पहले एक गीत जो है मैंने लिखा था और गाया भी था।
कौन जुझारू अगर कुछ शायरी टाइप का चाहे नज्म टाइप का कुछ लिखे हैं तो थोड़ा सा हमें सुनाइए, दर्शकों को सुनाइए।
जी, उनकी तमन्ना थी कि मैं चौकीदार बनूं, लेकिन मेरी कुछ और तमन्ना थी जिसको मैंने शब्दों में, कविताओं में लिखने की मैंने कोशिश किया है। वो है, मेरी तमन्ना है मैं वतन के लिए खाक हो जाऊं, मेरी तमन्ना है मैं वतन के लिए खाक हो जाऊं, सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, बिस्मिल और अशफाक हो जाऊं, मेरी तमन्ना है मैं वतन के लिए खाक हो जाऊं, मैं वतन के लिए खाक हो जाऊं।
आपके आसपास पड़ोस में ऐसे ही कुछ लोग हैं जिन्हें हम बढ़िया तरीके से जानते नहीं हैं और बहुत सुंदर सुंदर रचनाएं लिखते हैं। खास कर पे खास करके आप उन लोगों को देखते होंगे जो भोजपुरी में फुहड़ता को लेकर के बड़ा जल्दी ट्रेंड कर जाते हैं। लेकिन हम Purvanchal Parivesh की टीम ने जिम्मा लिया है कि जो गांव के जितने प्रतिभाशाली लोग हैं, जिनको संसाधनों के अभाव में लोग जान और सुन नहीं पाते हैं, हम उन तक पहुंचेंगे। अभी यहाँ से मैं शुरुआत कर रहा हूँ। कोई और पंक्तियाँ हो तो हमें सुनाइए।
देखिए, और पंक्तियाँ जैसे ये भोजपुरी की थोड़ी सी अभी ताज़ी रचना मैंने उसको थोड़ा सा रियाज नहीं किया है, लेकिन उसकी कुछ पंक्ति मैं सुना देता हूँ। जैसे उसका भाव ये है कि एक जैसे फेसबुक से बहुत लोगों का जैसे मोहब्बत हो जा रहा है, ठीक है, तो फेसबुक से किसी ने मुझसे प्यार किया जी इस समय बुढ़ापे में जी, तो उसको पता नहीं था।
हम्म, ठीक ठीक ठीक। आपसे इस समय बूढ़े बुढ़ापे में
मैंने लिखा कि मैं चार बच्चों का बाप हूँ, मैं ये इस तरह के मेरे बाल पके हुए हैं। उन्होंने कहा नहीं मैं आपकी पत्नी थोड़ा ना मैं बनूंगा, मैं आपका दोस्त बन के। तो नहीं, बीवी भी, मैं बीवी हर बात जानती है।
आपकी बीवी नहीं जानी?
तो उसमें मैंने, उसने पता पूछा तो उसको मैंने दर्शाया है अपने भोजपुरी गीत में। उसकी कुछ पंक्तियाँ आपके हवाले में करने की कोशिश कर रहा हूँ। यूपी बावन जिला देवरिया, यूपी बावन जिला देवरिया, बगल में सटले बिहार बा, ए गोरी ओही ठैया गौवा हमार बा, ए गोरी ओही ठैया गौवा हमार बा। चारू ओरिया लौकी ऊखी के हरियाली, चारू ओरिया लौकी उखिया के हरियाली, गेहूं धनवा सरसों के बाली, बिचवे में बलिवन बाजार बा, बिचवे में बलिवन बाजार बा, ए धनिया बगले में साटले बिहार बा, ए धनिया बगले में साटले बिहार बा। गाँव के पछिमवा स्याही नदी बा, गाँव के पछिमवा स्याही नदी, पूर्व में झरही के धार बा, ए धनिया ओही बीच बालीवन बाजार बा, ए धनिया ओही बीच बालीवन बाजार बा।
तो ये आपका पता था?
ये नहीं, मेरा पता और कुछ भी है, मैंने अन्य गांवों का भी वर्णन किया है और मेरी कोशिश होगी कि इसको बढ़िया से गा के और आगे कुछ करने की प्लानिंग है। जैसे कि पूरे अभी अपने देश के तमाम राज्यों में चुनाव हुए तो बरसाती मेढक की तरह बहुत सारे मेढक आ गए।
बरसाती मेढक आप उनको कह रहे हैं जो नेता नेता लोग आ रहे हैं,
हाँ, जो जो पाँच साल में सिर्फ चुनाव में आते हैं उनको मैं कह रहा हूँ। और लोकसभा चुनाव की भी तैयारी चल रही है, उसमें भी अब लोग तैयारी में लगे हैं और बरसाती मेढक की तरह आना शुरू किए हैं। तो मेरा कहना क्या है, देखिए वे हमारे हमदर्द नहीं हैं, वे हमारे ही आंसुओं को बेच कर खा जाने वाले लोग हैं। वो हमारे आंसुओं के सौदागर हैं।
और मेरी कविता क्या कहती है Purvanchal Parivesh के दर्शकों और श्रोताओं के हवाले। वे वे अब चुनावी बिसात बिछाने लगे हैं, वे अब चुनावी बिसात बिछाने लगे हैं, वे मेरे वीरान गलियों में आने लगे हैं, वे मेरे वीरान गलियों में आने लगे हैं। मेरे आंसुओं के सौदागर, मेरे आंसुओं के सौदागर मेरे जख्मों पर मरहम लगाने लगे हैं, वे मेरे गलियों में आने लगे हैं, चुनावी बिसात बिछाने लगे हैं, चुनावी बिसात बिछाने लगे हैं। जो हमेशा मौत के गीत गाते रहे हैं, जो हमेशा मौत के गीत गाते रहे हैं, वे जीवन संगीत सुनाने लगे हैं, वे जीवन संगीत सुनाने लगे हैं। नफ़रत फैलाना है जिनका मकसद, नफ़रत फैलाना है जिनका मकसद, वे अब प्रीत लगाने लगे हैं, वे अब मेरे वीरान गलियों में आने लगे हैं, मेरे ज़ख्मों पर मरहम लगाने लगे हैं, मेरे ज़ख्मों पर मरहम लगाने लगे हैं। वे मेरे झोपड़ियों को, वे मेरे झोपड़ियों को जलाए सदा से, वे मेरे झोपड़ियों को जलाए सदा से, वे अब ईंट दर ईंट जोड़कर महल बनाने लगे हैं, वे अब ईंट दर ईंट जोड़कर महल बनाने लगे हैं। फटी हुई धोती, फटी हुई धोती बनियान देख कभी तरस आई नहीं, फटी हुई धोती बनियान देख कभी तरस आई ही नहीं, वे अब तो कपड़ों का गट्ठर पहुंचाने लगे हैं, वे अब तो कपड़ों का गट्ठर पहुंचाने लगे हैं। मेरे आंसुओं के सौदागर मेरे जख्मों पर मरहम लगाने लगे हैं, मेरे जख्मों पर मरहम लगाने लगे हैं। रोटी के टुकड़े छीनते रहे वे, रोटी के टुकड़े छीनते रहे वे, भूखमरी से मरे हम, भूखमरी से मरे हम, देखते रहे वे, देखते रहे वे। अब वे नियुक्ति की, नौकरी की नियुक्ति पत्र पहुंचाने लगे हैं, वे अब नौकरी की नियुक्ति पत्र पहुंचाने लगे हैं, वे अब मेरे वीरान गलियों में आने लगे हैं, चुनावी बिसात बिछाने लगे हैं। वे हैं वे मेरे जीवन के बेहतर प्रबंधक, वे हैं हैं वे मेरे जीवन के बेहतर प्रबंधक, प्रबंधन बेहतर निभाने लगे हैं, प्रबंधन बेहतर निभाने लगे हैं। छोटेलाल कफन और श्राद्ध की सामग्री, छोटेलाल कफन और श्राद्ध की सामग्री पहुंचाने लगे हैं, वे अब मेरे गलियों में आने लगे हैं, चुनावी बसा बिसात बिछाने लगे हैं, चुनावी बिसात बिछाने लगे हैं।
एक थोड़ा सा हम आपको रोकना चाहेंगे।
जानदार कविता है, शानदार कविता है कि चुनावी बिसात बिछाने लगे हैं, वे मेरी गलियों में आने जाने लगे हैं। क्या नेता लोग आए और जाए नहीं?
नहीं, देखिए, हम तो कह रहे हैं कि नेता आएँ और जाएँ। जब मैं हाई स्कूल में पढ़ रहा था तो मेरे गुरुजी थे रमाशंकर तिवारी, सोशल साइंस पढ़ाते थे, तो वो एक परिभाषा गढ़ते थे, कहते थे कि नेता वो है जो देता हो निस्वार्थ भाव से, नेता वो नहीं कि सिर्फ आपसे लेता हो। तो लेने वाला जो व्यक्ति है सिर्फ लेता हो वो तो लुटेरा हो गया।
इस एपिसोड को मैं कुछ ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा।
जी।
जाते जाते कुछ ऐसा सुना दीजिए जो जो दर्शकों का मन और हरा भरा हो जाए।
तत्काल जो है गंभीर समस्या bhatpar Rani के लिए बनी हुई है, तो उसकी दो ही तीन पंक्तियाँ मैं गुनगुनाता हूँ, इसलिए कि मुझे फिर रिपीट नहीं किया, कल ही परसों की लिखी हुई है।
हाँ ठीक है, कोई बात
वो है, एक व्यक्ति बेलपार bhatpar Rani के बेलपार ढाले पर फंसा हुआ है और जब फंसा है अचानक घर से फ़ोन आता है, तो वो बता रहा है कि मैं कहाँ हूँ भोजपुरी में।
नहीं।
<clears throat> तो वो ये भाव है, वो कैसे बता रहा है, अरे M P M L Bhatpar वाला का मर गईल का, M P M L Bhatpar वाला लाला मर गईल का, घमवा में जरतानी बेलपार ढाला लाला मर गईल का, M P M L Bhatpar वाला लाला मर गईल का, घमवा में जरतानी बेलपार ढाला लाला मर गईल का, रोज रोज लागेला यहाँ पर जाम हो, पिठिया तो जर जाला ला गत घाम हो, अरे कहाँ गईल नेतावा वोट लूटे वाला, कहाँ गईल नेतावा हो वोट लूटे वाला बेलपार ढाला बानी।
जो कवि होता है और पत्रकार, मतलब दोनों में काफ़ी समानताएं होती है। अभी आपने देखा कि अभी ढाले पर फंसे हुए कवि के अंदर दो दिल होता है, एक से वह अपना काम चलाता है और दूसरे से दूसरों का दुख और दर्द देखता रहता है। इन्होंने देखा कि भाटपार ढाले पर जाम की समस्या कैसे है। मैं वहां पर आपको ले चलूंगा और दिखाऊंगा कि लोगों में भी गलती है और हाँ वहां पे पहले से फ्लाईओवर पास हुआ है, अब तक बना नहीं। अखबारों में, अखबारों की सुर्खियां बटोर चुकी हैं, अखबार वाले छाप चुके हैं, लेकिन अब तक कोई नामो निशान नहीं है। खैर तक के लिए हाँ कब बोलिए।
बात और मैं कहने की कोशिश करूँगा आपके चैनल के माध्यम से, जो ये मेरी गीत है बेल पर ढाले वाली, जो जाम की समस्या है, मैं समझता हूँ कि इस पूरी गीत को कंप्लीट करके और गा दूँ तो हो सकता है कि मेरे ऊपर हमले भी होंगे, तमाम चीज़ होंगे, और बहुत माने लोगों को चोट करने वाला गीत है। और इसको मैं जल्द ही आने वाले दिन में इसको मैं जैसे भी आपको मैं सोशल मीडिया के माध्यम से या
आपको भी डर है क्या राजनैतिक रसूखदार लोगों से?
नहीं, मुझे क्या डर है, ज़िंदगी तो ज़िंदगी है, ज़िंदगी तो ज़िंदगी है, मैं मौत के साथ मौत को साध के चलता हूँ, मुझे मौत से क्या डर है, मैं तो कफन बांध के चलता हूँ, मैं तो कफन बांध के चलता हूँ।
कभी आपको समय मिलता है तो छोटेलाल कुशवाहा जी से आप जरूर मिलिए। अगर आप भिंगारी के तरफ के हैं, bhatpar Rani के तरफ के हैं, भवानी छापर के तरफ के हैं, चकिया कोठी के तरफ के हैं, तो आए दिन घूमते रहते हैं। कभी इनसे मिलिए और इनकी व्यथा सुनिए। मैं तो चाहता हूं कि जो नेताजी लोग हैं कहीं इनसे मिले कभी और इनकी व्यथा सुने, इनकी कविताएं, कविताओं को सुने और समझें कि क्या कह रही हैं कविताएं। बहुत कुछ आईना दिखा रही हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह खड़ा कर रही हैं, उन सबका जवाब कौन देगा? इस वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं। आपको यह एपिसोड कैसा लगा? अगर आप purvanchal parivesh को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप इसे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फे-, फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। अगर आप इसे इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमारे आईडी को आप फॉलो कर लीजिए। कहाँ तक यह आवाज़ जा रही है वहाँ से मेंशन कीजिए कि कौन सी जगह से आप देख रहे हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, मिलते हैं अगले एपिसोड में।
नमस्कार।